Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university Ahmedabad के चैतन्य स्टूडियो से मैं सतीश कुमार पांडे आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग जिस पाठ को का अध्ययन करेंगे उस पाठ का नाम है आधुनिक हिंदी कविता। यह जो प्रश्न पत्र एक है, खंड दो, छायावादी काव्य भाग एक, इकाई चार, जयशंकर प्रसाद के काव्य में राष्ट्रीय चेतना की विशिष्टता और आधुनिक भाव बोध। मित्रों, यह एम ए प्रथम वर्ष का MHD टू कोड जिसका है वो पाठ्यक्रम है जिसका आज हम लोग अध्ययन करने जा रहे हैं। मित्रों, सबसे पहले हम पिछली कक्षाओं में हम इस बात का जिक्र किए थे कि कैसे हिंदी कविता का विकास हो रहा है। उसमें सबसे पहले हम आधुनिक काल से प्रारंभ किए थे। आधुनिक काल में वह भी भारतेंदु युग, जो कि आधुनिक कविता जहाँ से शुरू मानी जाती है, उसका हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अब आगे हम लोग छायावाद के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। इस इकाई को पढ़ने के पीछे हमारा क्या उद्देश्य है, यह हम इकाई क्यों पढ़ें, इसका जिक्र हम उद्देश्य के माध्यम से यह हम बताना चाहते हैं कि सबसे पहले जयशंकर प्रसाद के काव्य की प्रमुख विशेषताओं के विषय में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। दूसरा, जयशंकर प्रसाद के काव्य में सांस्कृतिक चेतना और राष्ट्रीय जागरण संबंधित जो भावबोध है उसका हम लोग अध्ययन करेंगे। अगला है जयशंकर प्रसाद के काव्य में आधुनिक भावबोध और युगीन चेतना की जानकारी को भी हम लोग रेखांकित करेंगे। मित्रों, इसमें सबसे पहले हम यह देखते हैं, देखेंगे कि छायावाद की पृष्ठभूमि क्या है। छायावाद को पढ़ने से पहले, किसी भी अध्याय को, इकाई को पढ़ने से पहले हम उसकी पृष्ठभूमि को जानने की कोशिश करेंगे। उसमें हम देखेंगे कि छायावाद की पृष्ठभूमि क्या है, कैसे यह पृष्ठभूमि आधुनिक कविता के लिए यह निर्मित है।
मित्रों, छायावाद का जो काल है उसके विकास के लिए अलग-अलग लोगों ने तर्क दिया है कि इस कविता से छायावाद का प्रारंभ माना जाता है, छायावाद का प्रारंभ इस कविताओं से माना जाता है, इन इन रचनाओं के माध्यम से माना जाता है छायावाद का प्रारंभ। लेकिन मैंने जो आप लोगों के सामने तीन चार पहलुओं को रखने की कोशिश किया है वह इस प्रकार है। कुछ विद्वान निराला की कविता जो जूही की कली है 1916 में प्रकाशित हुई थी, उससे छायावाद का प्रारंभ लोग मानते हैं। दूसरा जो विचार है विद्वानों का कि छायावाद का प्रारंभ किस प्रकाशन से हुआ है, तो सुमित्रानंदन पंत का जो पहला काव्य संग्रह है ये वीणा नाम से है, वह 1918 में प्रकाशित हुआ है। उसके प्रकाशन वर्ष से छायावाद के युग का लोग निर्धारण करते हैं। अगला है मित्रों, मुकुटधर पांडे की एक कविता है कुररी के प्रति। कुछ लोग इसके प्रकाशन से भी छायावाद का लोग जन्म मानते हैं कि छायावाद मुकुटधर पांडे की जो यह कविता है उससे हुआ है। लेकिन जो मेरा मत है कि आखिर छायावाद का विकास इन तीनों कविताओं के प्रकाशन वर्ष से अलग-अलग विद्वानों ने जो माना है, लेकिन जो मेरा मत है वह यह कि इन तीनों कविताओं के प्रकाशन वर्ष के अंदर हम न जाएं, हम यह देखने देखने की कोशिश करेंगे कि ये जो कविताएं हैं बीसवीं सदी के दूसरे दशक के उत्तरार्ध में हिंदी कविता में एक नई प्रवृत्ति का उस समय उदय हो रहा था, जो पहले की काव्य प्रवृत्तियों से एकदम बिल्कुल ही भिन्न थी। लेकिन उसमें एक अलग बात क्या थी कि यह प्रवृत्ति उन नए रचनाकारों के माध्यम से समाज में सामने आ रही थी जिन्होंने अपना लेखन अभी नया-नया शुरू किया था। इसी नई कविता का नाम विद्वानों ने छायावाद दिया और इससे पूरी तरह हम भी सहमत हैं। अगली जो हम जो छायावाद के विषय में जानकारी प्राप्त, यह तो था कि छायावाद की पृष्ठभूमि, छायावाद की पृष्ठभूमि कैसे निर्मित हुई है साहित्य में, उसके विषय में अभी हम लोग जानकारी प्राप्त किए। लेकिन जो अगली विशेष, अगले आ, हम लोग जो अगला अध्ययन करेंगे वह छायावाद का अभिप्राय क्या है, आखिर यह छायावाद का मतलब क्या है साहित्य में, हिंदी साहित्य जगत में छायावाद का जो अभिप्राय है, जो मत है, क्या है। तो इससे संबंधित मैं कुछ विद्वानों का के कोटेशन का यहाँ कथन का मैं जिक्र करना चाहूँगा कि आप लोगों के सामने मैं यह रखने की कोशिश किया है कि नई कविता नई तरह की कविताओं ने लोगों का ध्यान अपनी ओर आकृष्ट किया। छायावाद का जब लेखन कार्य शुरू हो रहा था तो नई कविता, नई कवियों ने, जैसे उस समय सुमित्रानंदन पंत, प्रसाद, निराला, महादेवी वर्मा, सभी लोग रचनाएँ अपनी कविताएँ लिख रहे थे। तो वह कविताओं के माध्यम से लोगों का, जब वो कविताएँ समाज में आई तो लोगों का ध्यान उस कविताओं की तरफ आकृष्ट हुआ। पत्र पत्रिकाओं में इनकी चर्चा, इन कविताओं, कविताएँ जो नए नए लेखकों के द्वारा लिखी जा रही थी, इन कविताओं की चर्चा जो है पत्र पत्रिकाओं में भी खूब देखने को मिली। मित्रों, नामवर सिंह का यहाँ एक मत है कि 1920 ईस्वी तक इन कविताओं के लिए छायावाद नाम रूढ़ हो गया था, प्रचलन में मतलब हो गया था। 1920 ईस्वी तक आते आते यह छायावाद जो शब्द है यह आम हो गया था, मतलब रूढ़ हो गया था ये। इसमें जबलपुर की एक पत्रिका श्री शारदा, जो जबलपुर से पत्रिका निकलती है, उसके जो संपादक हैं मुकुटधर पांडे जी, वह अपनी पत्रिका श्री शारदा में छायावाद नाम से, हिंदी में छायावाद, पूरा जो शीर्षक है हिंदी में छायावाद नाम से लेखों का संकलन उसमें किया, जिसमें चार निबंधों की एक लेखमाला प्रकाशित हुई थी। वहाँ छायावाद शब्द का जो सबसे पहले नामवर सिंह के मत के अनुसार वो मानते हैं कि वहाँ से मुकुटधर पांडे की जो कविता है वहाँ से यह छायावाद शब्द की उत्पत्ति हुई है साहित्य में। अगली जो पॉइंट है, अगला पॉइंट है कि उन्नीस सौ इक्कीस इक्कीस ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में सुशील कुमार नामक कोई लेखक के द्वारा हिंदी माध्यम में छायावाद शीर्षक से एक निबंध प्रकाशित हुआ था। तो वहाँ से भी हम छायावाद के शब्द का जो उत्पत्ति है वहाँ से भी हम देख सकते हैं। इन निबंधों से यह स्पष्ट होता है कि नई तरह की कविताओं के लिए छायावाद शब्द 1920 ईस्वी तक आते आते, यहाँ नामवर सिंह का कथन बिल्कुल सत्य हो रहा है कि 1920 ईस्वी तक आते आते यह जो है कविता की एक भाषा बन चुका था। हर हर कविताओं में यह एक युग का रूप ले लिया था, जिसे हम छायावाद नाम से हम जानते हैं और यह साहित्य में स्वीकृत भी हो गया था। एक अगला पॉइंट है इसमें कि छायावाद नाम स्वीकृत होने के बाद यह समस्या बनी रही कि आखिर इसका अर्थ क्या है, इसका मतलब क्या है। तो हम यह देख सकते हैं, आप लोगों के सामने मैं यहाँ दिखाया है पीपीटी के माध्यम से। उस समय आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का कथन है, बहुत प्रासंगिक कथन है यह, कि छायावाद से लोगों का क्या मतलब है।
कुछ समझ में नहीं आता। शायद इसका मतलब है कि किसी कविता के भावों की छाया यदि कहीं अन्यत्र जाकर पड़े तो उसे छायावादी कविता कहना चाहिए। यह जो छायावाद अभी नामवर सिंह का जो कथन था कि छायावाद उन्नीस शब्द जो है 1920 ईस्वी तक आते आते रूढ़ हो गया था, लेकिन ये जो महावीर प्रसाद द्विवेदी का कथन है इसमें उन्होंने इसका अपना मतलब मत व्यक्त किया है कि आखिर छायावाद शब्द का जो मूल अर्थ है वह क्या है, तो उन्होंने अपना मत दिखाया है जो आप लोगों के सामने मैंने रखा है। मित्रों, यह सभी जानकारियाँ अलग-अलग किताब में अंत में बताऊंगा कि यह कि जो छायावाद से संबंधित जो पुस्तकें का हम निर्धारण करेंगे, हम अध्ययन करेंगे, उसका जिक्र मैं आगे करूंगा। अगला है कथन की रामचंद्र शुक्ल का है, बहुत महत्वपूर्ण कथन है मित्रों, इसे हमें बहुत प्रमुखता से देखना चाहिए। छायावाद के दो अर्थ रामचंद्र शुक्ल जी ने अपने विचारों को व्यक्त करते हुए दो अर्थों का निर्धारण किया है। इसमें एक है कि रहस्यवाद के अर्थ में और दूसरा है काव्य शैली के रूप में। अब इन दोनों विस्तृत जानकारी के लिए हम आगे की जो भी कक्षाएं लेंगे उसमें हम इसका जिक्र करेंगे, लेकिन यहाँ जो रामचंद्र शुक्ल का जो मत है कि एक जो है रहस्यवाद के रूप में उन्होंने छायावाद शब्द का जिक्र किया है, दूसरा काव्य शैली के रूप में किया है। शुक्ल जी के ही शब्दों में आगे वो खुद कहते हैं कि छायावाद, छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए। एक तो रहस्यवाद के अर्थ में, जहां उसका संबंध काव्य वस्तु से होता है, अर्थात जहां कवि उस अनंत अज्ञात प्रियतम को आलंबन बनाकर अत्यंत चित्रमयी भाषा में प्रेम की अनेक प्रकार से व्यंजना करता है। यह जो है रामचंद्र शुक्ल, जो कि हिंदी साहित्य के बहुत महत्वपूर्ण ही आलोचक हैं, आप लोग इनके विषय में पिछली कक्षाओं में जानकारी प्राप्त कर चुके हों, उनका यह कथन हम इसे देख सकते हैं। मित्रों, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का भी कथन छायावाद को लेकर, छायावाद के अभिप्राय को आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी समझाते हैं और कहते हैं कि छायावाद में मानवतावादी दृष्टि की प्रधानता स्वीकार की है, की गई है। छायावादी कविता बाह्य इंद्रिय बोध तथा चेतन मन की सीमाओं को पार कर अचेतन के रहस्य में लोक में पहुंचती है और जाने अनजाने उसका मर्मोद्घाटन करती है। यह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का ही बहुत महत्वपूर्ण कथन है छायावाद को लेकर। छायावाद को कई कवियों आलोचकों ने स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह कहा है। मित्रों, नागेंद्र, हम लोग हिंदी साहित्य जगत में महत्वपूर्ण आलोचक नगेंद्र हैं। यह नगेंद्र का कथन है कि छायावाद जो है स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है।
अगला जो है कि इसमें छायावाद शब्द को लेकर ही एक यह बात समझ चर्चा में आती रहती है अक्सर कि छायावाद जो है पश्चिम के स्वच्छंदतावादी कवियों, टैगोर के काव्य, निराला आदि के काव्य, छायावादी कवियों के काव्य की समानता के कारण। इस पर रामविलास शर्मा ने अपना मत व्यक्त करते हुए कहा है कि सेली, ठाकुर, निराला के युगों की परिस्थिति में एक बात समान रूप से विद्यमान है और वह है पूंजीवाद का प्रारंभिक विकास। यानी छायावाद को पूंजीवाद का जो प्रारंभिक विकास है उसके रूप में भी देखा जाता है। यह आपको रामविलास शर्मा जी ने यहाँ पे अपने कथन में व्यक्त करने की कोशिश की है। इसी से संबंधित मिलता जुलता डॉक्टर नामवर सिंह का कथन बहुत महत्वपूर्ण है छायावाद का, जो कि अभी मैंने आपको बताया था कि 1920 में ही नामवर सिंह मानते हैं कि छायावाद शब्द जो है वह आम जन के लिए रूढ़ सा हो गया था, तो उसको भी हम यहाँ पर देख सक देखने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर नामवर सिंह ने छायावाद को राष्ट्रीय जागरण से जो, यह बहुत महत्वपूर्ण बात है कि डॉक्टर नामवर सिंह ने छायावाद को किसी ने पूंजीवाद का विकास माना, किसी ने कई पत्रिकाओं के माध्यम से माना, लेकिन छायावाद का जो विकास क्रम में जो है देखते हैं नामवर सिंह, वह राष्ट्रीय जागरण के रूप में देखते हैं कि छायावाद जो है राष्ट्रीय जागरण के रूप में विकास हुआ है। आ, उनका कथन ही है कि छायावाद उस राष्ट्रीय जागरण की काव्यात्मक अभिव्यक्ति है जो एक ओर पुरानी रूढ़ियों से मुक्ति चाहता था और दूसरी ओर विदेशी पराधीनता से। इस जागरण में जिस तरह क्रमशः विकास होता गया, इसकी काव्यात्मक अभिव्यक्ति भी विकसित होती गई और इसके फलस्वरूप छायावाद संज्ञा का अर्थ भी विस्तारित होता गया। मित्रों, यहाँ पर चूँकि आधुनिक कविता जो है भारतेंदु युग से प्रारंभ होती है, भारतेंदु युग से पहले जो पूर्व की कविताएं थी वह बेड़ियों में एक तरह से जकड़ी हुई थी। भारत उस समय गुलाम था सब, और कविताएं जो थी वह एक बंधन में थी, राज दरबारों के लिए लिखी जाती थी, राजाओं को खुश करने के लिए लिखी जाती थी। तो यहाँ पर विदेशी पराधीनता से मुक्ति की जब बात नामवर सिंह करते हैं तो वह वहीं से देखने की कोशिश करते हैं। अब हम जयशंकर प्रसाद के विषय में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे कि चूँकि यह जो इकाई है जयशंकर प्रसाद को लेकर ही है, इसमें जयशंकर प्रसाद हैं, निराला हैं, जो छायावाद के इस जो यह एक छायावाद का जो पहला अध्याय है जिसमें इकाई चार के अंतर्गत हम जयशंकर प्रसाद का अध्ययन करेंगे और जयशंकर उसमें भी महत्वपूर्ण क्या क्या है वह मैंने आपको बताया है कि जयशंकर प्रसाद का काव्यगत विशेषताएं जो हैं, राष्ट्रीय जागरण के प्रति क्या है, आधुनिक भावबोध क्या है, इसका सारा अध्ययन करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जयशंकर प्रसाद के विषय में यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि वैसे आप लोग पिछली कक्षाओं में भी जयशंकर प्रसाद को लेकर आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातों का मैं यहाँ पर उद्धरण कुछ जिक्र करते हुए मैं फिर मैं आगे बढ़ूंगा, जिसमें जयशंकर प्रसाद का <coughs> जन्म अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ और मृत्यु उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुई। इनका जन्म काशी के एक प्रतिष्ठित व्यापारी परिवार में हुआ था। प्रारंभिक रच, इनकी जो रचनाएं थी वह ब्रजभाषा में मिलती हैं और कुछ बहुत सा प्रभाव इनके रीतिकालीन समय का भी कुछ प्रभाव जो उस समय स्थित परिस्थिति थी वह रीतिकालीन साहित्यिक जो भी प्रभाव है इनकी जयशंकर प्रसाद की रचनाओं पर हमें देखने को मिलता था, मिलता है, जिसमें कि चित्राधार 1918 में यह काव्य संग्रह लिखी गई। इसमें जो है रीतिकालीन ढंग की ही अधिकतर रचनाएं हमें देखने को मिलती है। चित्राधार जिसका नाम है चित्राधार। अगला जो है कानन कुसुम जो 1913 में जिसकी रचना हुई है, इसमें खड़ी बोली, यह जो साहित्य का जो है खड़ी बोली का पहला काव्य संग्रह माना जाता है। यह जो है कानन कुसुम 1913 में यह जयशंकर प्रसाद ने इसे लिखा है। यह अधिकतर परीक्षाओं के लिए भी यह महत्वपूर्ण है कि यह अधिकतर इस तरह के जो प्रश्न हैं बहुविकल्पीय के रूप में भी यह पूछे जाते हैं, तो इसका हम ध्यान से इसको हम देखने कोशिश करेंगे। अगला इनका जो, इनकी जो कृति है वह झरना है, जो 1918 ईस्वी में जयशंकर प्रसाद ने इसे लिखा। आंसू 1933 में, इसमें लोक मंगल को लेकर बहुत अच्छा वर्णन किया है जयशंकर प्रसाद ने, क्योंकि उस समय हर्ष जो विषाद वगैरह की स्थिति से जो कविताओं को लेकर उनके मन में एक तरह का विचार था, उसको आंसू में उन्होंने लोक मंगल से जोड़ते हुए देख, देखने की कोशिश की है। उन्नीस सौ तैंतीस में लहर इनकी रचना प्रकाशित होती है। यह सभी रचनाएं जो है छायावादी भावबोध के ही अंतर्गत आती हैं। आंसू, लहर, झरना, कानन कुसुम। इनकी जो सबसे महत्वपूर्ण रचना है कामायनी, आप लोग कामायनी से परिचित होंगे। कामायनी इनकी 1935 ईस्वी में इनकी रचना जो है लिखी गई है और कामायनी के कारण ही यह साहित्य जगत में प्रसिद्धि को प्राप्त किए। तो कामायनी का जिक्र हम एक अलग ही कक्षाओं में हम इसका विशेष रूप से एक अलग ही अध्ययन <coughs> करेंगे, जिसका कामायनी के विषय में मैं थोड़ी सी चर्चा कर देता हूँ। कामायनी 1935 ईस्वी में लिखी गई है, लिखी गई है। यह आधुनिक <coughs> गद्य का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है जिसमें कि एक रूपक शैली में मानव के समग्र विकास, मानव की समग्र विकास, उनकी चेतना का प्रभावशाली रूप में वर्णन किया गया है। श्रद्धा और मनु के माध्यम से मानव की जो विकास, जो मानव की सतत गतिशील अवस्था है, उसको अनेक सोपानों में अलग अलग ढंग से इसका वर्णन किया गया है। कामायनी को हम लोग एक अलग से ही महाकाव्य के रूप में हम लोग साहित्य जगत में देखते हैं। इसलिए कामायनी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। हम कामायनी को का अध्ययन हम लोग एक अलग सी कक्षाओं में ही रखेंगे। कामायनी के संदर्भ में बहुत सारे महत्वपूर्ण विचारकों ने अपने अपने मत को व्यक्त किया है, लेकिन जो मुझे सबसे अधिक जो मत प्रभावित किया वह डॉक्टर नगेंद्र का है। डॉक्टर नगेंद्र ने कामायनी मानव चेतना के विकास का महाकाव्य माना है। कामायनी को डॉक्टर नगेंद्र ने मानव चेतना का समग्र विकास मानते हुए माना है, अथवा मानव सभ्यता के विकास का यह विराट रूपक साहित्य के इतिहास में एक नवीन प्रयोग है, एक अद्भुत उपलब्धि है। यह डॉक्टर नामवर सिंह का सॉरी डॉक्टर नगेंद्र का यह कथन है। और मानव चेतना के विकास के रूप में वह एक महाकाव्य महाकाव्यात्मक इस रूपक को देख, रूपक में देखते हुए मानव सभ्यता का विकास का यह विराट महाकाव्य के रूप में माना है। अब जो है हम प्रसाद की काव्यगत की जो प्रमुख विशेषताएँ हैं उसका हम लोग ज़िक्र करेंगे कि जयशंकर प्रसाद की जो काव्य की क्या विशेषताएँ हैं। तो जयशंकर प्रसाद सबसे पहले उनकी जो कविताएँ आती हैं वह राष्ट्र प्रेम से प्रभावित होती हैं। तो इस, हम इस विशेषता के रूप में कह सकते हैं कि जयशंकर प्रसाद की भी जो भी रचनाएँ हैं वह राष्ट्र प्रेम के इर्द गिर्द घूमती रहती हैं। उनकी कविताओं में राष्ट्र प्रेम की भावना प्रचुर मात्रा में हमें देखने को मिलती है। इनके काव्य में अन्य विधाओं में अपने राष्ट्र एवं उसकी संस्कृति के प्रति निष्ठा एवं प्रेम की अभिव्यक्ति है। जयशंकर प्रसाद ने काव्य के अतिरिक्त नाटक, एकांकी का भी इन्होंने रचना किया है, लेकिन सभी रचनाओं में इन्होंने राष्ट्र प्रेम का जो उल्लेख है उनकी सभी रचनाओं में हमें देखने को मिलती है। उसमें एक उदाहरण है स्कंदगुप्त, इनका जो महत्वपूर्ण नाटक है, हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंस अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। यहाँ स्कंदगुप्त में फिर अगला जो है उदाहरण चंद्रगुप्त से हम इसको दे, देख सकते हैं कि हिमाद्रि तुंग सिंह श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। यह जो है चंद्रगुप्त नाटक में इस तरह के राष्ट्र की जो प्रति उनका जो अथाह प्रेम है, उन्होंने चंद्रगुप्त नाटक में कविताओं में तो दिखाया ही है, कविताओं के अतिरिक्त अन्य विधाओं में भी इन्होंने राष्ट्र प्रेम की भावना को जागृत किया है। इनके जो रचना कर्म है, इनकी जो रचनाएं हैं, वह काम अध्यात्मवाद को स्थान उन भी मिला है इनकी रचनाओं को, जिसके अनुसार काम के बाद ही अध्यात्म संभव है। ऐसी जो भावना है, ऐसी जो स्थिति है, इस प्रकार की जो विशेषता है जयशंकर प्रसाद की रचनाओं में हमें देखने को मिलती है। एक उदाहरण है कि काम मंगल से मंडित श्रेय सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर उसको तुम भूल बनाते हो असफल भवधाम। यह जो उदाहरण है यह कामायनी का ही है, जिसमें इन्होंने काम के बाद आध्यात्म को संभव बनाया है, उसमें इस तरह का जिक्र करते हैं। इसलिए इनकी रचनाओं में हम कह सकते हैं कि कामाध्यात्मवाद, या ये कहें कि कामाध्यात्मवाद का जो इन्होंने वर्णन किया है, इनकी काव्य में खूब हमें देखने को मिलता है। अगला जो है, इनके काव्य में मानवतावाद का जो प्रचुर मात्रा में, मानवतावाद की जो भावना है वह प्रचुर मात्रा में इनकी कविताओं में देखने को मिलती है। एक उदाहरण है मानवतावाद को लेकर कि औरों को हंसते देखो मनु, हंसो और सुख पाओ, अपने सुख को विस्तृत कर लो, सबको सुखी बनाओ। यहाँ जो है मानवतावाद की जो भावना है, इस ये कामायनी से ही, कामायनी के एक सर्ग से ही जयशंकर प्रसाद ने उठाया है, जिसमें कि इस संसार जगत में मानवतावाद, मानव की भावना, मानवतावाद की भावना कैसे स्थापित हो, यह कामायनी के माध्यम से पूरे साहित्य जगत में इसे दिखाने की कोशिश की है।
अगला जो है नारी को लेकर, इनकी कविताओं में नारी को लेकर भी बहुत सारी बातें की गई है। नारी को स्थान मिला है इस इनकी कविताओं में, यानी नारी हृदय की जो सुंदर, नारी हृदय की सुंदरता का जो चित्रण है वह जयशंकर प्रसाद की कविताओं में खूब देखने को मिलती है। उन्होंने एक कामायनी में से ही एक उदाहरण देते हैं कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पगतल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन की सुंदर समतल में। यह जो है कि समाज में नारी को लेकर जो भावना है वह जयशंकर प्रसाद ने अपनी रचनाओं में दिखाने की कोशिश की है। क्योंकि नारी का जो स्थान है वह आधुनिक कविता से पहले हम रीतिकालीन कविता में अगर देखें, मध्यकालीन कविता में देखें तो नारी को एक अलग ही रूपक की तरह इस्तेमाल किया जाता था कि नारी को मतलब कि जो नारी भावना है वो वैसे मुखरित होकर समाज में नहीं आई जिस तरह की भारतेंदु युगीन कविताओं में, उससे भी बढ़ के आगे द्विवेदी युगीन में। फिर हम तो छायावाद युग अभी पढ़ रहे हैं, छायावाद में युग युग में तो नारी को एकदम उचित स्थान जो भी उस समय के रचनाकार थे वो देने की कोशिश उन्होंने किया है। एक इनकी कविता है, इनकी काव्य में अनंत आशावाद के भी दर्शन का जो भाव है वह भी देखने को मिलता है। इस इनकी एक कविता है कि इस पथ का उद्देश्य नहीं है श्रांत भवन में टिक रहना, किंतु पहुंचना उस सीमा तक जिसके आगे राह नहीं है। मतलब इसमें जो जयशंकर प्रसाद अपनी कव, इस कविता के माध्यम से वह आशावाद के जो आशावाद का जो दर्शन है वह देते हैं कि अपने लक्ष्य को प्राप्ति के लिए जब तक रुको नहीं कि जब तक जब तक वह प्राप्त न हो जाए, वह अनवरत प्रयास कर प्राप्त करने के लिए वह अनवरत जो है हमेशा प्रेरित करते हैं। मित्रों, जयशंकर प्रसाद की जो अन्य रचनाएं हैं वह ये तो सिर्फ कविता की बात हुई, लेकिन और जो रचनाएं हैं उनकी सभी विधाओं में सारे के सारे इस तरह के इस तरह की विशेषताओं का वर्णन हम देखने को देख सकते हैं। और इनसे संबंधित जो अभी किताबों का जो मैं जिक्र किया उसमें छायावाद नामवर सिंह का, आधुनिक काल की प्रवृत्तियां भी नामवर सिंह का, हम यह पढ़ सकते हैं कि छायावाद क्या है, छायावाद का उत्थान कैसे हुआ, उसकी जो विशेषता क्या है, तो इसका वर्णन हम कर सकते हैं। आगे की कक्षाओं में हम जयशंकर प्रसाद को लेकर, उनकी काव्य भाषा को लेकर, इनका शिल्प को लेकर हम वर्णन करेंगे। तब तक के लिए मित्रों धन्यवाद, नमस्कार।
यः परमं तपः।